देखिए टॉपिक है Moment of Momentum, जिसको कि Angular Momentum कहते हैं, <clears throat> एंड Inertia Tensor. अब Inertia Tensor क्या है वो तो बात की बात है, है कुछ नहीं। हम Moment of Inertia से Angular Momentum का रिलेशन निकालेंगे और उसको एक, एक, एक फॉर्मेट में रखेंगे और कहेंगे वो टेंसर का फॉर्मेट है। बस ये करना है आपको। क्या होता है Angular Momentum, पढ़ा है आपने इंटर में, है क्या था? Moment of the linear momentum. कोई बॉडी किसी भी अगर एक्सिस के चारों ओर घूमती है तो उसके हर एक पार्टिकल का लीनियर मोमेंटम होता है। लीनियर मोमेंटम बोले तो मास इंटू वेलोसिटी, ठीक है। तो अगर मास इंटू वेलोसिटी यानी लीनियर मोमेंटम को एक्सिस ऑफ रोटेशन से जो डिस्टेंस होती है उसे मल्टीप्लाई कर दें तो उसका मोमेंट मिल जाता है। भाई हमने कहा था ना, जैसे मास का मल्टीप्लाई are से करते हो तो मास का मोमेंट होता है, moment of the mass. Force का मल्टीप्लाई करते हो तो मोमेंट ऑफ द फोर्स, अगर मोमेंटम का करते हो तो मोमेंट ऑफ द मोमेंटम, ठीक है। तो उसका इनर्शिया से क्या रिलेशन है? इनर्शिया बोले तो Moment of Inertia, यहाँ इनर्शिया का मतलब है Moment of Inertia. तो थोड़ी थ्योरी लिखिए। The sum of the moments of the sum of the, इसमें लिख नहीं रहे, इसमें लिखेंगे तो बहुत ज़्यादा राइटिंग गंदी है ना। The sum of the moments of the linear momentum of all the particles, the sum of the moments of the linear momentum of all the particles, all the particles about the axis of rotation, about the axis of rotation is called the angular momentum, is called the angular momentum of the body about that axis, of the body about that axis. अब हम करने क्या जा रहे हैं, एक बॉडी लेंगे, ठीक है, जो कि एक एक्सिस के चारों ओर रोटेट करेगी, नहीं समझे। उस बॉडी में बहुत सारे पार्टिकल होंगे, उसमें एक पार्टिकल लेंगे और उस पार्टिकल का हम Angular Momentum निकालेंगे, बाद में सिग्मा लगा देंगे, पूरी बॉडी का निकल आएगा, ठीक है। बस उसी में कैलकुलेशन करेंगे और अभी हमने बताया था कितना लंबा कैलकुलेशन करेंगे और फिर अपने आप जो रिजल्ट आना होगा वो आ जाएगा। पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, the angular momentum of ith particle, बस हर जगह आई लगेगा, small I. The angular momentum of ith particle is given by, देखो लफड़ा क्या है, ये एक बॉडी है, ठीक है, और वो किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट करिए। कैसे रोटेट करेगी भाई, इसमें गड्ढा कर दोगे और ऐसे इसको गाड़ दोगे, जैसे एक रॉड है, एक बॉडी को ऐसे गड्ढा करके गाड़ दिया, अब ये ऐसे घुमा सकते हो ऐसे, ठीक है। तो हमने कहा ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है ये, ठीक है, ये है, और ये इसकी बॉडी के अंदर ये हमने फ्रेम ऑफ रेफरेंस बना दिया, एक ही है तो ऐसे बना दो एक्स वाई जेड, ठीक है। अब इसकी एक एक्सिस ऑफ रोटेशन है, कोई भी मान सकते हो, जैसे अब ये बनाए कैसे ऐसे, तो हमने ये ऐसे बना दिया, ये क्या है, एक्सिस ऑफ रोटेशन, ठीक है। अब इसका ये आईथ पार्टिकल है, इससे कुछ दूरी पर होगा, ठीक है, और ये इसके चारों ओर ऐसे रोटेट कर रहा होगा। किस पाथ में घूमेगा ये? कोई भी पार्टिकल किसी एक्सिस के चारों ओर किस पाथ में घूमता है? सर्कुलर घूमेगा भाई। भाई जैसे मान लीजिए ये एक बॉडी है और ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है और ये पार्टिकल दो सेंटीमीटर दूर है, तो जब बॉडी घूमेगी तो ये पार्टिकल इससे दो सेंटीमीटर ही दूर रहेगा, ठीक है। हाँ हाँ भाई, मान लिया हमारी आप नाभि में एक छेद कर दीजिए ड्रिल मशीन लगा करके, गाड़ दीजिए ज़मीन पे, हैं, बोले काश हैं वो गाड़ भी देते आपको। और हमारी अगर नाभि से नाक दो सेंटीमीटर दूर है तो घुमाओगे तो नाक दो ही सेंटीमीटर दूर रहेगी ना, उससे नहीं रहेगी। तो अगर हम कहें कि हमारे नाभि के चारों ओर हमारी नाक किस पाथ में घूम रही है, तो सर्कुलर पाथ में घूम रही है ना, तो हर एक पार्टिकल सर्कुलर पाथ में घूम रहा है, नहीं घूम रहा है। तो हम उसका एक आईएथ पार्टिकल ले रहे हैं, तो angular momentum आप आईएथ पार्टिकल लेने जा रहे हैं। सावधान, इसको हम एल से डिनोट करते हैं, कहीं कहीं जे से किया जाता है। तो हमने इसको एल आई बना दिया। जरा आई पे बहुत गौर रखिएगा क्योंकि आई यहाँ बार बार यूज होगा। एल आई क्या होगा, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है Angular Momentum का, R I cross P I, ये वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। और पी आई क्या होता है, एम वी होता है, मास इंटू वेलोसिटी। तो ये हो जाएगा आपका R I cross M I into V I, ठीक है। ये Angular Momentum किस पार्टिकल का निकला है, आईएथ पार्टिकल का निकला है। अब अगर आप बॉडी का निकालेंगे, the angular momentum of whole body, the angular momentum of whole body, उसको कैपिटल एल लिखेंगे और इसमें सिग्मा लगा देंगे, सिग्मा एल आई। अब देखो सिग्मा में एक लिखने का तरीका देखिए, यहाँ पर लिखा जाता है I varying from one to N, ठीक है, या आप केवल सिग्मा लगा दीजिए और आई यहाँ बना दीजिए, अंडरस्टूड अपने आप हो जाएगा। मतलब यहाँ पर सिग्मा लगाइए और यहाँ पर क्या लिख दीजिए आई, बस। इसका मतलब ये हो गया कि आई की वैल्यू वन से लेकर के जितने भी पार्टिकल होंगे <clears throat> उस तक जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका R I cross M I into V I. भाई एम कोई वेक्टर तो है नहीं, एम आई, ठीक है, नोट करते रहिए। अब देखिए वी बराबर आपका क्या होता है, आर ओमेगा। तो आर ओमेगा तो होता है केवल उसमें वैल्यू, लेकिन वेक्टर के हिसाब से क्या होता है, ओमेगा क्रॉस आर। तो इसको लिखेंगे आप sigma I M R I cross, ये वेक्टर चढ़ा है ऊपर, एम आई, इसको क्या लिखेंगे, R I cross omega I. अच्छा ये बताइए ओमेगा अलग अलग होगा कि सबका सेम होगा? सेम होगा भाई। जैसे मान लीजिए एक साइकिल का पहिया लीजिए आप, ये साइकिल का पहिया है और ये एक्सिस है और ये तीली है उसकी, तीली जानते हो ना, इंग्लिश में क्या कहते हैं, स्टोक्स शायद कहते हैं, जो भी कहते हैं। अब ये तीली हम बात ले रहे हैं, अब तीली में अगर बहुत सारे पार्टिकल ले लें ऐसे पॉइंट, तो यहाँ से अलग अलग दूरी पे होंगे ना। अगर तीली एक, एक सेकेंड में थर्टी डिग्री से घूमती है तो हर एक पार्टिकल अलग अलग एंगल से घूमेगा कि एक ही एंगल घूमेगा? अलग अलग घूमेगा। अच्छा थर्टी से घूम रहा है ये, तो यानी कि ओमेगा सेम रहेगा।
नहीं नहीं हाँ ये पूरा थर्टी
तो ओमेगा के लिए आई का इस्तेमाल नहीं करेंगे, पूरी बॉडी ओमेगा रोटेशन कर रही है, ओमेगा जो है एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है, तो ओमेगा ये हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एम तो कांस्टेंट है, तो एम को तो बाहर लिख दीजिएगा, तो आएगा सिग्मा आई, इसमें एम आई अलग कर दो और ये अंदर लिख दीजिएगा R I cross R I cross omega, ठीक है। पहुंचे यहाँ तक, लंबी लंबा प्रूफ है, जगह ज़्यादा चाहिए। इसको डाल दीजिए क्वेश्चन नंबर वन। अब इस डायग्राम को रब कर रहे हैं कि डायग्राम की ज़रूरत आपको नहीं है, बनाना पड़ेगा पहले आप बनाएंगे, तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए ध्यान से, हमने जो है ट्रिपल क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ा है। We know that, we know that, अब लिख तो दिया वी नो दैट, लेकिन मालूम नहीं है। A cross B cross C, क्या लिखते हैं इसको?
नहीं मालूम। इसको लिखते हैं ए डॉट बी। देखिए ये टफ नहीं है, ये सब मैथमेटिकली चलता चला जाएगा अपने आप, मतलब इसमें कुछ होना नहीं है, अपने आप मैथमेटिक्स चलती चली जाएगी। कोई यहाँ मैथ मतलब ये काम खत्म इसका। अब बस केवल मैथमेटिक्स ए डॉट बी कैसे होगा, मॉड कैसे निकालते हैं, वेक्टर का मल्टीप्लाई कैसे होता है, यही लगना है इसमें। ए डॉट बी लिखते हैं, ए डॉट सी लिखते हैं, सॉरी ए डॉट सी लिखते हैं और बी बाहर लिख देते हैं, और माइनस ए डॉट बी लिखते हैं और ये बाहर सी मल्टीप्लाई में होता है। ये आपका A dot B, A cross B cross C का फार्मूला होता है। इंटरमीडिएट में वो कभी-कभी सिलेबस में हुआ, कभी-कभी टीचर जो है उसको छलांग लगा के बाहर निकल जाता है। यहाँ रख दो उठा करके। सो बाई क्वेश्चन वन, क्वेश्चन वन <clears throat> कैसे इसको लिखेंगे, तो ये आपका एल चल रहा था, L is equal to M I बाहर हो गया, सिग्मा लिखो और यहाँ पर आई लगा दो, एम आई बाहर कर दो। कैसे लिखेंगे आप, आर आई डॉट ओमेगा, यही होता ना formula, A cross B cross C, हाँ ठीक है। और ये आपका ये ओमेगा क्रॉस आर होता है, सॉरी यही मैं उल्टा लिख रहा था, ये ओमेगा क्रॉस आर होता है, ये पहले ओमेगा होता है बाद में आर होता है। तो कैसे लिखा जाएगा, R I dot R I, R I dot R I vector, और इसके बाहर ओमेगा लिख दिया जाएगा। मतलब अब आप कहेंगे इसके बीच में साइन क्या होगा, कोई साइन नहीं होगा भाई। ये जब वैल्यू निकालोगे डॉट प्रोडक्ट में तो कुछ वैल्यू निकलेगी ना, थ्री फोर फाइव, तो उसका ओमेगा से मल्टीप्लाई हो जाएगा, और minus R I dot omega और बाहर आर आई लिख दिया जाएगा, ठीक है। इसको पहले थोड़ा और स्टेप बढ़ा देते हैं, is equal to sigma I M I. देखो आपने पढ़ा है इंटरमीडिएट में A dot A mod A का स्क्वायर होता है, A dot A is equal to mod A mod B, A dot B होता है mod A mod B cos theta. तो जब ए डॉट ए करोगे तो ए और ए के बीच में कितना एंगल होगा, वेक्टर ए अपने आप से कितना एंगल बनाएगा, जीरो बनाएगा ना। अरे अगर हम ए डॉट ए लिखेंगे तो ये mod A mod A cos zero आएगा ना, और कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है ना, तो मॉड ए का स्क्वायर ही तो आएगा ना। तो ये आपका हो जाएगा मॉड आर, आर आई का स्क्वायर। तो हम आर आई लिख दें, वेक्टर ना चढ़ाएँ तभी काम चलेगा, और मॉड चढ़ा दें तभी ठीक रहेगा। तो आप लिखेंगे मॉड आर आई का square into omega minus R I dot omega into R I. <clears throat> ये वेक्टर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर टू डाल दीजिए, बस मैथमेटिकल कैलकुलेशन है और कुछ नहीं दिख रहा है यहाँ पर। इक्वेशन नंबर इसको टू डालिए, पहुंचिए यहाँ तक।
अब देखिए, <clears throat> अब हम आर आई पे लिखेंगे। आर आई क्या होता है? Position vector of a particle होता है ना, तो पोजीशन वेक्टर कैसे लिखा जाएगा? X I plus Y J plus ऐसे लिखते हैं ना। तो इसमें हम लिखेंगे, आपने पढ़ा होगा अगर कोई कोई जनरल पॉइंट है उसका कोऑर्डिनेट आप क्या लिखते हैं, एक्स वाई जेड। और ओरिजिन से अगर उसकी दूरी आर हो तो पोजीशन वेक्टर का फॉर्मूला आपने पढ़ा है I X plus J Y plus K Z, याद है? तो यहाँ पर यही रहेगा। अब चूंकि आई एथ पार्टिकल है तो हर जगह सफिक्स में आई लिख जाएगा और कुछ नहीं है। मतलब एक, एक पार्टिकल के बारे में बात कर रहे हैं, सिग्मा लगा दिया पूरी बॉडी के बारे में बात हो गया है। वो आई जो नीचे लिखा है ना, ये केवल किसके लिए इंडिकेट कर रहा है कि आई एथ पार्टिकल है। पहला पार्टिकल तो एम वन होगा, आर वन होगा, ओमेगा तो सेम रहेगा। तो देखिए आर आई हमने क्या माना, एक्स वाई जेड होता ना, एक्स आई आई कैप, ये आई कैप दूसरा है, ध्यान रखिए ये जो सफिक्स में आई है वो आई एथ पार्टिकल के लिए इंडिकेट कर रहा है, plus Y I J cap plus Z I K cap, ठीक है। तो जब हमको मॉड आर आई निकालना होगा तो कैसे निकलेगा, अंडर रूट यहाँ लिखेंगे तो आएगा एक्स आई का स्क्वायर, कौन सा आई, ये सफिक्स वाला, प्लस वाई आई का स्क्वायर प्लस जेड आई का स्क्वायर, ये निकालेंगे। अब इस ये वैल्यू चाहिए आपको आर आई डॉट ओमेगा, तो आर आई डॉट ओमेगा जब लिखेंगे आर आई डॉट ओमेगा, तो आर आई बोले तो X I I cap plus Y I J cap plus Z I K cap dot. भाई देखिए <clears throat> जब बॉडी घूम रही थी तो एक्सिस भी तो घूम रहे थे, ठीक है, तो ओमेगा के कंपोनेंट होंगे, तो ओमेगा कैसे लिखा जाएगा, हम लिखेंगे omega X I cap plus omega Y J cap plus omega Z K cap, ये ओमेगा के कंपोनेंट हैं, ठीक है। डॉट प्रोडक्ट आपको करना आता है भाई, I dot I one होता है, जे डॉट जे वन होता है, के डॉट के वन होता है, तो यानी कि एक्स आई का मल्टीप्लाई ओमेगा एक्स से होगा। ऊपर लिखते हैं, मालूम है ना ए डॉट बी निकालना आपको। <clears throat> तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये क्या निकल रहा है, आर आई डॉट ओमेगा, क्या निकलेगा, ये निकलेगा आपका omega X into X I plus omega Y into Y I plus omega Z into Z I, ठीक है। मॉड निकल आया, ये निकल आया, ठीक तो है ना। अब ये वैल्यू उठाइए और इक्वेशन नंबर टू में रख दीजिए, ये एल चल रहा है। Putting these values, putting these values, बस केवल मैथमेटिक्स लग रही है, इन इक्वेशन टू। बोले मैथमेटिक्स में पसीना निकला रहा है, आप बता रहे हो मैथ्स लग रही है। L is equal to sigma I बाहर एम आई, सावधान देखो आर आई का स्क्वायर है ना, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये, ये स्क्वायर रूट हट जाएगा। <clears throat> तो क्या आएगा, ये, ये आएगा X I square plus Y I square plus Z I square, और बाहर क्या लिखा है, बाहर लिखा है ओमेगा वेक्टर। तो ओमेगा वेक्टर कैसे लिखा जाएगा, ये ओमेगा वेक्टर लिखने का तरीका है, ये बीच में कौन सा साइन लगेगा, कोई साइन नहीं लगेगा, क्योंकि ये तो मॉड वैल्यू है ना, कोई वेक्टर क्वांटिटी तो ये है नहीं। तो ये ब्रैकेट में क्या आएगा, omega X I cap plus omega Y J cap plus omega Z K cap, ठीक है, माइनस, अब ये चाहिए आपको R I dot omega, R I dot omega की वैल्यू क्या निकली है, ये निकली है, ठीक है, नोट करिए इसको भी, इसको रब करेंगे। तो ये तो वैल्यू रख दी हमने R mod R I square, ये लिख दी omega minus R I dot omega चाहिए, आर आई डॉट ओमेगा क्या निकली है, ये लिख ली निकली है ना, तो क्या आएगा ये omega X into X I, ये आई कैप नहीं है सॉरी, ये आई सफिक्स वाला उसमें कंफ्यूज हो रहा है, plus omega Y into Y I plus omega Z into Z I. ये क्या निकला है, ये निकला है आर आई डॉट ओमेगा, और बाहर क्या है आर आई, तो आर आई की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, डॉट है ना, ये तो डॉट निकल आया, क्या है X I I plus Y I J plus Z I K, ठीक है। अपनी कॉपी में दिख रही है कहीं गलती ना हो, क्योंकि मैथमेटिक्स में कहीं मल्टीप्लाई का गलती हो सकती है। Is equal to sigma I M I, अब यहाँ ब्रैकेट खोलना पड़ेगा। <clears throat> देखिए पहले एक्स आई का मल्टीप्लाई इससे हम करने जा रहे हैं, तो क्या आएगा X I square omega X into I cap plus, इसका ऐसे करेंगे, पहले एक्स आई से करें पूरा, X I square into omega Y into J cap plus X I square into omega Z into K cap, हो गया मल्टीप्लाई। अब वाई आई का मल्टीप्लाई करिए, plus Y I square into omega X into I cap plus Y I square into omega Y into J cap plus Y I square into omega Z into K cap.
omega z into k cap. अभी जेड आई का मल्टीप्लाई करिए, plus z I square into omega x i cap plus z I square into omega y j cap plus z I square into omega z k cap. ये मल्टीप्लाई पहले ब्रैकेट का हुआ है, माइनस दूसरे ब्रैकेट का मल्टीप्लाई करिए, बहुत बड़ा मल्टीप्लाई है, सावधानी से करिएगा और हमसे गलती ना हो जाए, ये भी आप ही सावधानी रखिए। देखो ध्यान से, ओमेगा एक्स और एक्स आई का मल्टीप्लाई सबसे करने जा रहे हैं, तो क्या आएगा, ओमेगा एक्स से इसे करो कितना आएगा, क्या आएगा omega x into x I square into i cap plus omega x into x I into y I into j cap plus omega x into z I into k cap. ये ओमेगा एक्स एक्स आई का मल्टीप्लाई नहीं किया। अब ओमेगा वाई वाई आई करने जा रहे हैं, plus omega y into y I into j cap, नहीं इससे ओमेगा वाई का मल्टीप्लाई किससे करेंगे, ओमेगा एक्स होगा, ओमेगा वाई किससे करेंगे, तो omega y into x I into, इतने आई हो गए हैं कि ओमेगा वाई इंटू <laughs> इतने ज़्यादा हो गए कि <laughs> मल्टीप्लाई में ही कंफ्यूजन हो रहा है।
अच्छा ऐसा इसका करा है पहले वाले का वैसे तो करेंगे
सिंपल जैसे ब्रैकेट खुलता है वैसे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसका मल्टीप्लाई इससे, इसका मल्टीप्लाई इससे, ये एक अच्छा अच्छा वाला हो रहा है, लेकिन चूंकि बहुत सारे सफिक्स में आई और कैप लगे हैं ना, वो कंफ्यूजन हो रहा है। पहले ओमेगा एक्स एक्स आई का मल्टीप्लाई किया आपने तो ये हो गया, फिर इससे मल्टीप्लाई किया, फिर इससे मल्टीप्लाई किया, फिर ओमेगा वाई से करेंगे तो आएगा omega y into y I into x I into i cap plus omega y into y I into y I square हो जाएगा into j cap plus omega y into y I into z I into k cap हो जाएगा plus omega z into z I into x I into i cap हो जाएगा plus omega z into y I into z I into j cap हो जाएगा plus omega z into z I square into k cap हो जाएगा। ये ब्रैकेट बंद हुआ, कैमरे में आ रहा है, सब आ ही रहा है। अब जो बहुत ध्यान से सुनता जाएगा तो उसको समझ में आ जाएगा, कैमरे में ये खासियत है। अब जरा देखिए ध्यान से, यहाँ रब करें ऊपर, अब यहाँ ऊपर वाले का नाम लें कि गलती ना हुई हो। देखो ध्यान से, हम्म, देखिए इसके साथ आई है, आई कैप, इसके साथ आई कैप है और इसके साथ आई कैप है, तीन जगह है ना। तो ऐसा करते हैं सिग-, सिग्मा आई एम आई अलग कर लेते हैं, आई कैप को अलग कर दो, तो आई कैप को अलग करेंगे तो यहाँ क्या आएगा, एक्स आई स्क्वायर आएगा, ओमेगा एक्स ये भी कॉमन हो जाएगा, ये वाला टर्म, ये वाला टर्म आई कैप वाला और ये वाला टर्म दिख रहा है, तो क्या आएगा X I square plus Y I square plus Z I square, और बाहर क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा omega x into I cap, I cap वाला कॉमन हो गया। अब जे कैप वाला कॉमन ले लो, जे कैप देखो किसके साथ आ रहा है, इधर देखिए इसके साथ यहाँ जे आ रहा है, यहाँ जे आ रहा है, मैं प-, पहले ब्रैकेट बात कर रहा हूँ, यहाँ जे आ रहा है, कॉमन क्या दिख रहा है, ओमेगा बाई जे कॉमन हो रहा है ना, तो ये क्या हो जाएगा plus X I square plus Y I square plus Z I square, common क्या हो जाएगा omega Y J cap. K cap में आ जाओ, यहाँ भी के कैप आ रहा है, ओमेगा जेड आ रहा है, यहाँ भी के कैप आ रहा है, ओमेगा जेड आ रहा है, यहाँ भी के कैप आ रहा है, ओमेगा जेड आ रहा है, तो प्लस आएगा X I square plus Y I square plus Z I square, बाहर, बाहर कॉमन क्या है omega Z into K cap, पकड़ में आया। अब इस ब्रैकेट में आ जाओ, ये ब्रैकेट में तो अब डायरेक्टली लिखना पड़ेगा, कुछ है नहीं, ये माइनस हो जाएगा ना सब ब्रैकेट पूरा पूरा निगेटिव आएगा, तो माइनस इसमें आई कैप एक साथ लिख दिया जाए क्या, इसमें आई कैप अभी ना लिखिएगा, बाद में लिखिए, कट पिट जाएगा ना, थोड़ा बहुत कटेगा पिटेगा। तो ये क्या आएगा omega x, omega x into X I square I cap plus omega x into X I into Y I into J cap plus omega x into Z I into K cap plus omega Y into Y I into X I into I cap plus omega Y into Y I square into J cap plus omega Y into Y I into Z I into K cap plus omega Z into Z I into X I into I cap plus omega Z into Y I into Z I J cap plus omega Z into Z I square into K cap.
ठीक है। अच्छा, ये माइनस चूँकि लगा है तो हम इस सबको फिलहाल ब्रैकेट में अं-, अंदर लिखे दे रहे हैं, ठीक है। अब गलती ना हुई हो बस ऊपर वाले की इतनी मेहरबानी रहे। अब सावधान, अब ब्रैकेट हम खोलेंगे नहीं, थोड़ी बहुत चीज़ें डायरेक्ट करते हैं। देखो एक्स आई स्क्वायर के साथ क्या आएगा, ओमेगा एक्स आई आएगा, और यहाँ भी एक्स आई स्क्वायर के साथ ओमेगा एक्स आएगा, निगेटिव में आएगा ना, जब निगेटिव अंदर जाएगा तो ये आएगा ना, तो ये स्टेप इस वाले को काट देगा। अच्छा, यहाँ पर वाई आई स्क्वायर के साथ ओमेगा वाई आएगा, omega Y J Y I, तो ये वाला जो टर्म होगा वो इस वाले को काट देगा जब ब्रैकेट खोलेंगे हम। ये वाला टर्म जब इसको अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो Y I square omega Y J है ना, और ये Y I square omega Y J negative यहाँ आ गया, निगेटिव साइन बाहर लगा है ना, तो काट देगा ना ये। अच्छा, और जेड आई स्क्वायर और ओमेगा जेड और के कैप ये इसको काट देगा, ठीक है। इतना तो हो गया कट। अब जो बचा है उसे नोट कर लिया जाए। ये एल निकल रहा है, L is equal to sigma M I sigma I M I बाहर हो गया, अंदर देखिए। अब आई कैप के साथ जो भी बचा है सब लिख दीजिएगा। देखो आई कैप के साथ ये पूरा बचा हुआ है, ये है ना आई कैप के साथ, तो आई कैप बात कहाँ ले लेंगे, क्या बचा है, इसको ब्रैकेट को खोला जाए कि रहने दिया जाए, ब्रैकेट खोलना पड़ेगा ना आपको। देखिए सावधान, आई कैप के साथ यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचा है आपका Y I square omega X plus Z I square omega X, ठीक। और आई कहाँ पर है, आई ये यहाँ, जे यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर के है, यहाँ पर आई आ रहा है ना, माइनस आएगा ना, ये माइनस मल्टीप्लाई करें, minus omega Y into Y I into X I, ये वाला टर्म हो गया। और आई कहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, minus omega Z into Z I into X I, और कहीं आई आ रहा है, ये वाला आई वाला टर्म हो गया। और इसको ले लिया बाहर और बाहर लिख दिया आई, आई कैप, ठीक है। अब जे कैप वाला देखिए, प्लस जे कैप वाले यहाँ पर आएंगे, ये है ना जे कैप वाला, तो क्या आएगा, X I square X I square plus omega भी तो अंदर जाएगा, omega Y plus Z I square omega Y, ये वाला जे वाला हो गया। और कहाँ कहाँ जे है, यहाँ पर जे है, माइनस अंदर जाएगा, minus omega X into X I into Y I, यहाँ पे जे है और यहाँ के है, ये लिख चुके हैं हम।
ये कट चुका है, ये के है, ये लिख चुके हैं, एक ये आएगा minus omega Z into Y I into Z I और ब्रैकेट के बाहर जे कैप, के कैप वाले कर दो, सिमेट्री आ रही होगी लगभग लगभग। के कैप में आ जाओ, के कैप इसके पास था ना, तो ये आएगा आपका X I square omega Z, K cap यहाँ पर आ रहा है, plus Y I square omega Z, और जे वाला हो गया,
वाई
कहाँ पे है, के कैप लिख रहे हैं ना,
जेड है क्या क्या हाँ
ओमेगा जेड ही तो, अरे ये ना करो भाई, बड़ी मुश्किल तो आंखें तो टरो टरो देख रहे हैं। के कैप इसके पास आ रहा है तो minus omega X Z I, यहाँ के कैप है और इसके पास है माइनस, एक मिनट यहाँ दो ही है, एक और होना चाहिए, ओमेगा एक्स जेड आई के साथ क्या है, आए कुछ भूल गए क्या,
omega X Z I
के साथ क्या लिखा होगा, ओमेगा एक्स जेड आई के साथ क्या, देखो ब्रैकेट देखो जरा,
I cap है क्या?
नहीं आई तो सफिक्स में लग रहा है, एक्स आई होगा ना, तो आएगा omega X Z I X I, और, और कौन बचा, के कैप और कहीं है, ये के कैप है, के कैप यहाँ पर भी तो है, minus omega Y Y I Z I K cap, ठीक है,
माइनस प्लस है नहीं ब्रैकेट ओपन।
ब्रैकेट ओपन होगा ना तो माइनस हो जाएगा। एक बार चेक कर लीजिएगा, वैसे तो ये ओमेगा टू का ही नहीं है, ओमेगा जेड है, ध्यान रखिए टू आप मान लीजिएगा, नोट करिए इसको। अब देखिए इसमें एम आई को अंदर ले जाओ, ले गए है ना, अब एक स्टेप राइट कर दें हम, देखो एम आई को अंदर ले जाओगे और यहाँ पर दो स्टेप पे देखिए ओमेगा एक्स कॉमन है, एम आई इसके साथ जाएगा, दो स्टेप ओमेगा वाई कॉमन है, ये ओमेगा जेड कॉमन है, एम आई अंदर जाएगा। अब एक स्टेप राइट कर रहे हैं हम, करें, हैं, इसको बंद करेंगे और यहाँ लगा देंगे एम आई, कोई दिक्कत, ये हो गया। और यहाँ से ओमेगा एक्स कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा, Y I square plus Z I square into omega S, समझ में नहीं आई, हाँ? ये पूरे ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई है ना एम आई का, यहाँ पर भी प्लस एम आई हो गया और यहाँ पे ओमेगा वाई कॉमन ले लिया हमने, तो ये आपका एक साथ आएगा X I square plus Z I square omega Y, ठीक है।
ये ब्रैकेट थोड़ा सा कर्ली लगाइए क्योंकि स्मॉल ब्रैकेट कंफ्यूज कर रहा है ना, ये ये कर्ली ब्रैकेट बंद करेंगे आप। यहाँ पर एक कर्ली ब्रैकेट से इसको बंद कर दिया है ना। यहाँ पर देखिए प्लस एम आई लिख दिया और यहाँ से ओमेगा जेड कॉमन ले लिया तो आ गया X I square plus
M को काय बाहर निकालोगे?
M bar कहाँ निकाला, एम सबके साथ रहेगा ना, तो यहाँ भी लाना पड़ेगा, यहाँ भी लाना पड़ेगा। तो यहाँ पर आएगा एक्स आई स्क्वायर प्लस क्या था, X I square plus Y I square, Y I square omega Z, और ये कर ली। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब जरा समझिएगा, आप जानते हैं Moment of Inertia का फार्मूला क्या होता है, सिग्मा एम आर स्क्वायर, यही होता है ना, एम आर स्क्वायर। अब अगर आप इसको देखिए, ये भी डिस्टेंस का स्क्वायर है ना, वाई आई स्क्वायर डिस्टेंस का स्क्वायर है ना, और एम इंटू डिस्टेंस का स्क्वायर, तो इसका जो डायमेंशन होगा वो वही होगा जो Moment of Inertia का होगा। भाई ये भी एम इंटू डिस्टेंस का स्क्वायर है, ये भी एम इंटू डिस्टेंस का स्क्वायर है, नहीं है, तो ये Moment of Inertia ये है। अब किसके रेस्पेक्ट में है पहले समझिएगा। अगर आप कोई भी एक पार्टिकल लेते हैं, है ना, और उसका मास एम लेते हैं और इसका कोऑर्डिनेट एक्स कामा वाई लेते हैं, तो इसकी एक्स एक्सिस से डिस्टेंस क्या है, वाई, और वाई एक्सिस से क्या डिस्टेंस है, एक्स, यही होता है ना। अगर मैं आपसे कहूं कि एक्स के रेस्पेक्ट में इसका Moment of Inertia निकालिए तो क्या होगा, एम वाई स्क्वायर, यानी कि एक्स के रेस्पेक्ट में वाई है, एक्स एब्सेंट है, है ना। तो यानी कि यहां पर देखिए इसको लिखते क्या, बस यही, बस यही पकड़ने वाली बात है, is equal to sigma M I. सावधान कि जो आपका M Y I square Z Z I square है ना, ये यहां से पूरी पूरा इस वाले टर्म में एक्स एब्सेंट है, तो ये एक्स के रेस्पेक्ट में इसका Moment of Inertia कहलाता है, एक्स के रेस्पेक्ट में Moment of Inertia ये है, यानी ये ओमेगा की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है। इसको लिखते हैं I X X, I X X, नहीं समझे, Moment of Inertia with respect to X. चूंकि यहां पर जो है थ्री, थ्री डायमेंशनल प्लेन है,
Moment of Inertia with respect to x दो एक्स क्यों है?
इसको लिख दिया आई एक्स एक्स। अब फिर आप एक्स वाई प्लेन हो जाएगा तो एक्स वाई लिखना पड़ेगा, यहाँ पर एक्स इंटू वाई है तो एक्स वाई प्लेन हो जाएगा तो एक्स वाई लिखेंगे हम उसको, ठीक है। और उसके साथ इंटू में क्या है, ओमेगा एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे आइए, ये दो डिस्टेंस का मल्टीप्लाई है, तो अगर मैं डायमेंशन लिखूं तो डिस्टेंस की डायमेंशन क्या होती है, एल, तो यानी कि इसकी भी एल होगी, इसकी भी एल होगी, एल स्क्वायर, और बाहर क्या लिखा है, M, M into L square. तो इसकी भी Moment of Inertia भी, तो ये इसकी डायमेंशन भी वही आ रही है जो Moment of Inertia आ रही है। तो चूंकि ये एक्स वाई प्लेन है तो इसको लिखते हैं प्लस, ये माइनस सहित मिला के इसमें काउंट किया जाता है, इसको लिखेंगे I X Y omega Y, ठीक है। ये माइनस साइन इंक्लूड है इसमें, मतलब minus M I X I Y I की वैल्यू आई एक्स वाई है, ठीक है। ये एक्स जेड प्लेन है तो plus I X Z omega Z, bracket के बाहर आई कैप, समझ में, माइनस इंक्लूड है सब में। चूंकि यहाँ पे स्क्वायर हो गया तो माइनस हट गया यहाँ से, अदरवाइज माइनस यहाँ भी लगा होता। अच्छा यहाँ पे आइए, प्लस यहाँ पे एम को मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर एक्स और जेड स्क्वायर है यानी ये वाई के रेस्पेक्ट में है, तो I Y Y omega Y plus ये एक्स वाई प्लेन है तो I X Y omega X plus M अंदर जाएगा, ये जेड वाई प्लेन है, I Y Z omega Z, bracket के बाहर क्या होगा, जे कैप, प्लस यहाँ देखिए X square plus Y square, ठीक है। तो ये आपका इसमें कौन एब्सेंट है, जेड एब्सेंट है ना, तो ये है I Z Z omega Z plus I X Z omega X plus I Y Z omega Y, bracket के बाहर क्या है, के कैप। समझ में ही बात नहीं आई। अब सिग्मा तो गायब हो गया, सिग्मा तो इसके अंदर चला गया, और इधर ये क्या लिखा है, एल, तो इसको फिर कंपोनेंट फॉर्म में लिख दें तो इसको लिख सकते हैं I L X plus J L Y plus K L Z. अब इसको हम कोफिशिएंट इक्वेट कर सकते हैं दोनों तरफ, आई और जे और के के, ठीक है। Equating the coefficients, equating the coefficients, यहाँ आई के साथ क्या है, एल एक्स, यहाँ पर आई के साथ क्या है, ये पूरी चीज है, मतलब I X X omega X plus I X Y omega Y plus I X Z omega Z.
फिर ये एल वाई आएगा, एल वाई, एल वाई क्या है, जे का कोफिशिएंट क्या आएगा, आई वाई वाई। अब इसको एक ऑर्डर से लिखना पड़ेगा, नहीं ठीक है, लिख देंगे ओमेगा वाई प्लस आई। अब एक मिनट, इसको एक ऑर्डर से लिखिए। यहाँ पहले ओमेगा एक्स लिखा है, फिर ओमेगा वाई लिखा और या फिर ओमेगा जेड लिखा है। यहाँ भी उसी रेशियो में लिखिए, उसी करस्पॉन्डिंग लिखिए, पहले ओमेगा एक्स का टर्म, फिर ओमेगा वाई का टर्म, फिर ओमेगा जेड का टर्म। यानी पहले क्या आएगा, I X Y omega X plus Y वाला ये है, I Y Y omega Y plus I Y Z omega Z. और ये एल जेड क्या हो जाएगा, पहले ओमेगा एक्स का टर्म लिखिए, ये I X Z, I X Z omega X plus I Y Z omega Y plus I Z Z omega Z. ठीक है, ये ओमेगा जेड है, ओमेगा जेड। पहुंचे यहाँ तक। अच्छा, आप ये लिखने के बाद में बात लिख सकते हैं आप, वेर आई एक्स किसको लिखा है आपने, आई एक्स वाई किसको लिखा है आपने, आई एक्स जेड किसको लिखा है आपने, ठीक है, ये लिख भी सकते हो और ना भी लिखो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिख दीजिए, writing in the matrix form. याद करिए एलेवेंथ क्लास इंटरमीडिएट में आपने जो है writing in matrix form, matrix form intermediate में आपने मैट्रिक्स मेथड से इक्वेशन सॉल्व किए होंगे। तो इक्वेशन आते थे तो आप मैट्रिक्स फॉर्म में लिखते थे। कैसे लिखेंगे इसमें, ये इधर हो जाएगा आपका एल एक्स, एल वाई और एल जेड। इधर क्या होगा, ओमेगा एक्स, ओमेगा वाई और ओमेगा जेड के रेशियो जो कोफिशिएंट्स हैं वो लिखेंगे I X X, I X Y, I X Z. याद करने का तरीका देखिए, सभी एक्स यहाँ पर हैं, फिर एक्स वाई जेड हैं, फिर सभी वाई होंगे, आई वाई एक्स, एक तरीके से लिखिए, एक एक जैसा, I Y Y, I Y Z. यहाँ पर जेड पर लिखिए, I Z X, I Z Y, I Z Z, और इनटू में omega X, omega Y, omega Z. समझ में बात नहीं है? अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे ना, मल्टी और इक्वेट करेंगे, यही आएगा ना। अब तो देखिए इनके कुछ नाम है, बस यहीं पर टेंसर वर्ड आया है। <clears throat> ये आपका एल है, ये आपका ओमेगा है और इसको हम कहते हैं आई, ठीक है, Moment of Inertia. तो इसको लिखा जाता है L is equal to I omega. अब देखिए यहाँ पर आई टेंसर क्वांटिटी है, तो वेक्टर के लिए तो ये चढ़ाते हैं और टेंसर के लिए हम ये दोनों तरफ एरो बनाते हैं, ठीक है। वेयर I जो है ना, इसको कहते हैं Inertia Tensor. अब टेंसर आगे पढ़ाया जाएगा आपको, अगर इंटर में आपको टीचर ने बताया हो तो। वेक्टर क्वांटिटी और स्केलर क्वांटिटी बताई गई आपको, लेकिन टेंसर नहीं बताई जाती। 99.99%, 0.01% कुछ टीचर बताते हैं। वेव क्वांटिटीज जिनमें मोर देन वन डायरेक्शन होती है वो टेंसर क्वांटिटीज कराती है। इतना ही जानना आपके लिए पर्याप्त नहीं है, ठीक है। अभी तो यही जानना ये Inertia Tensor है बस, नहीं मुझे, क्योंकि टेंसर का बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन है, अभी आपको पढ़ाया नहीं गया है, पढ़ाया जाएगा बाई चांस सेमेस्टर वन में ही आ गया टेंसर, लेकिन वो मैथमेटिकल मेथड्स वाले में लास्ट में है। तो समझ में आ गए प्रूफ, पहुँचिए यहाँ तक। अब देखिए ये Inertia Tensor के अंदर कितने एलिमेंट हैं, नाइन एलिमेंट हैं। इन नाइन एलिमेंट्स को कहा जाता है कि they form a symmetric tensor. The, तो कुछ बातें लिख लीजिएगा, the nine quantities, nine quantities form the symmetric tensor, symmetric tensor. ये nine quantities symmetric tensor form करती हैं। कैसे, जरा आई एक्स वाई की वैल्यू देखिए क्या थी। हाँ देखिए ये आई एक्स वाई क्या था, sigma M I X I Y I था। जो आई एक्स वाई था, ये जो चीज थी आई एक्स वाई, <clears throat> वो क्या था, minus sigma M I X I Y I था। और जो आई वाई एक्स है वो क्या था, वो भी यही था, नहीं था। और हमने सिमेट्रिक में पढ़ा है कि ए आई जे और ए जे आई, ए आई जे और ए जे आई कैसे होते हैं, सेम होते हैं, तो ये सिमेट्रिक टेंसर होता है, फॉर्म द सिमेट्रिक टेंसर। यानी कि यहाँ पर ए आई जे और ए जे आई वैल्यू कैसी है, सेम है। <clears throat> या ऐसे लिख दो, या ए ना लिखो, आई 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 जे और आई जे आई की वैल्यू सेम है, यानी ये वैल्यू और ये वैल्यू सेम आपको देगी, ये वैल्यू ये वैल्यू सेम आपको देंगी, ठीक है। समझ में बात नहीं आई। अच्छा दूसरी बात, इसमें जो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं उनको Principal Moment of Inertia कहते हैं। The diagonal elements, diagonal elements are known as Principal moment of inertia, principal moment of inertia कहते हैं। अच्छा, कुछ बुक्स में लिखा है moment of inertia coefficients, कुछ में कहा गया है are moment of inertia coefficients, लेकिन जो मेन नोन नेम है <clears throat> वो ये है Principal Moment of Inertia, ठीक है। इसके बाद जो डायगोनल एलिमेंट नहीं है उनको क्या कहा जाएगा, ऑफ डायगोनल। तो जो ऑफ डायगोनल एलिमेंट होते हैं, ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स, इनका जो नाम दिया गया है वो है आपका product inertia, known as product inertia. Product में मल्टीप्लाई नहीं होता है, प्रोडक्ट में कोई चीज़ बनाते हो तो नहीं ये प्रोडक्ट बनता है, वो प्रोडक्ट इनर्शिया है, यानी इनर्शिया के प्रोडक्ट है। <coughs> ठीक, नोट करें। देखिए <clears throat> ये प्रिंसिपल एक्सिस और Principal Moment of Inertia क्या होता है जरा समझिएगा। हम टॉपिक में क्या बता रहे हैं कि कोई बॉडी है, किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट कर रही है और उसके रेस्पेक्ट में आप Moment of Inertia निकाल रहे हैं। ये पूरी जो कहानी ड्रामा आप कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि अगर कोई ऐसी एक्सिस चुन ली जाए कि जिसमें Moment of Inertia निकालने पर जितने भी ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स हैं उनका Moment of Inertia जीरो आ जाए। नहीं समझे? कोई अगर ऐसी एक्सिस चुन ली जाए, मान लीजिए ये आपकी कोऑर्डिनेट एक्सिस है एक्स वाई जेड और ये बॉडी है, ठीक है, और ये बॉडी के अंदर एक एक्सिस हमने बनाई थी, याद करिए आप, ये बॉडी के अंदर एक्सिस है X dash Y dash Z dash, और ये कोई ऐसी एक्सिस है, ये कोई ऐसी एक्सिस है जिसके चारों तरफ ऐसे बॉडी घूम रही है, नहीं समझे, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है। तो अगर ऐसी एक्सिस चुन ली जाए कि जितने भी ऑफ डायगोनल एलिमेंट हैं, I X Y, I X Z, I Y X, I X X नहीं, ऑफ डायगोनल एलिमेंट, उनकी वैल्यू जीरो हो जाए तो उसको हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। तो लिखिए जरा, the axis of coordinate system, समझ में बात आई नहीं आई? The axis of coordinate system fixed in the body, fixed in the body with respect to which <coughs> with respect to which off diagonal elements, O double F है, ऑफ डायगोनल मतलब जिसमें डायगोनल से हटके, off diagonal elements become zero, become zero in the inertia tensor, become zero in the inertia tensor. It means <clears throat> only diagonal elements <clears throat> only diagonal elements remains, only diagonal elements remains are called, are called principal axis. <clears throat> Principal axis मतलब एक ऐसी एक्सिस चुन लें, ये कैसे होगा भाई? तो होगा क्या कि एक तरफ के एलिमेंट इसके पॉजिटिव मोमेंट ऑफ इनर्शिया देंगे और एक तरफ के एलिमेंट इसके नेगेटिव देंगे, तो जब हम उसका सम करेंगे तो वैल्यू लगभग जीरो आ जाएगी, ठीक है। Are called principal axis and moment of inertia about these axis are called principal moment of inertia <clears throat> and the moment of inertia about these axes are called principal moment of inertia. अगर मान लें कि if x dash y dash and z dash, x dash y dash and z dash जो हैं वो इस प्रकार के एक्सिस हैं, are such axis, are such axis, तो इसमें जो Inertia Tensor दी जाएगी, देन इनर्शिया आई से लिखते हैं और टेंसर का ये इंडिकेशन होता है, तो इसको हम लिखेंगे आई एक्स डैश एक्स डैश, ये डायगोनल वाले हो गए, जीरो जीरो, <clears throat> यहाँ पर जीरो, यहाँ पर आएगा I Y dash Y dash zero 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 I Z dash Z dash, मतलब डायगोनल एलिमेंट्स हैं, रेस्ट आपके जीरो हो जाएगा ये। और इसको अगर शॉर्ट में लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं I one zero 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 I two zero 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 I three, ऐसे इसको लिखा जा सकता है। <clears throat> तो ये आपका टॉपिक कंप्लीट हुआ।